Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। सबसे पहले तो आज आपसे दिल से क्षमा मांगना चाहती हूँ। बीमार होने की वजह से मैं आपको भगवद गीता के आगे के श्लोका नहीं सुना पाई। तो चलिए आज से हम भगवद गीता फिर से शुरू करते हैं और भगवद गीता के सुनहरे पन्नों को फिर से खोलते हैं और ले चलते हैं आपको युद्ध के मैदान में, जहाँ पर अर्जुन जी श्री कृष्ण को युद्ध ना करने के कारणों को बताकर युद्ध से हटने का मन बना रहे हैं। आज हम बयालीसवां श्लोका करेंगे। बयालीसवां श्लोका, दोष रहते कुलघ्राणाम वर्ण संकर कारक है, उत्साद्यन्ते जाति धर्मः कुल धर्माश्च शाश्वतः। अर्थात जो लोग कुल परंपरा को विनष्ट करते हैं और इस तरह अवांछित संतानों को जन्म देते हैं, उनके दुष्कर्मों से समस्त प्रकार की सामुदायिक योजनाएं तथा पारिवारिक कल्याण कार्य विनष्ट हो जाते हैं। अब अनुवाद के अनुसार वर्णाश्रम धर्म द्वारा निर्धारित मानव समाज के चारों वर्णों अर्थात ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इन सब के लिए पारिवारिक कल्याण कार्य इसलिए बनाए गए ताकि मनुष्य चरम मोक्ष को प्राप्त कर सके। अतः जब सनातन धर्म परंपरा का नाश होता है तो समाज में अव्यवस्था फैलती है। फलस्वरूप लोग जीवन के मुख्य उद्देश्य श्री विष्णु को भी भूल जाते हैं। ऐसे नायक अपने पद से भ्रष्ट हो जाते हैं और निश्चय ही कुव्यवस्था की ओर बढ़ जाते हैं। आज का सुविचार, हमें हमारे सनातन धर्म के शास्त्रों का अनुसरण करना चाहिए। ऋषि मुनियों द्वारा लिखी गई अगर हमारे लिए बातें सही हैं तभी उन्होंने हमें शास्त्रों में बताई हैं, वो भी इसलिए ताकि आने वाली पीढ़ी कहीं भगवान श्री कृष्ण को ना भूल जाए और ऐसे ही करके कुमार्गामी ना बन जाएं। इसलिए हमेशा अपने शास्त्रों में लिखे ज्ञान को दिल में उतारना चाहिए और रोज शास्त्र पढ़ने चाहिए और कभी भी भगवान श्री कृष्ण को नहीं भूलना चाहिए और हमेशा जपते रहना चाहिए। Hare krishna Hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और हमेशा खुश रहना चाहिए। इसी के साथ भगवद गीता का बयालीसवां श्लोक पूरा हुआ। मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और हमेशा खुश रहिए। हरे कृष्णा, जय श्रील प्रभुपाद।